इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपको जो लेफ साइड में मिनी मैप दिख रहा है वो कैसे इंस्टॉल करना है जिसमें आपको बहुत ही जादा हेल्प होती है ठीक है टैप दबाओ के देखो यह आपके आसपास सब जो भी चीज़ें वह सब दिख जाएगी क्या चीज़ है तो आपको इसे इंस्टॉल करना है पूरा प्रोसेस आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा और कमेंट सेक्षन में आपको लिंक भी मिल जाएगा सब चीजों का मतलब डारेक्ट तो आप इसी उसको कर सकते हो इंस्टॉल तो वीडियो में अभी तक नहीं हो तो जल्दी से सब्स्क्राइब कर दो क्या कर रहे हो बाई चलो चल्दी चलते है प्रोसेस के और लेस घौ तो गाइस मैं आज चुका अपने डेक्स्टॉप की स्क्रीन पर एंड और रखें तो फर्स्ट वाला जो इंक है आपका फैब्रिक का है वह आपको simply यहांपर डाउंलो ठीक है ये वाला और ये वाला इसको आपको इन दोनों को सेम वर्जомина करना है ठीक है तो हम इस पर All वर्जन पर क्लिक करते हैं हम release वाला तो नहीं करेंगे हम करेंगे 1.20.1 ठीक है तो इसमें हम कर लेते हैं 1.20.1 जो भी इसका है ठीक है यह वाला कर लेते हैं यहाला आप simply आपर इसको डाउनलोड कर लेना फिर आज आते हैं मैप के पास एंड मैप को भी हमें आपर 1.20.1 का ही करेंगे 1.20.1 जो कि आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं देगा अगर अपडेट का आपको बोलता है तो आप इस इजली फैबरिक API को भी अपडेट कर लेना एंड मिनी मैप को भी अपडेट कर लेना ठीक है बाकी जो आप वर्जन खेलते हो उस वर्जन के लिए आप डाल सकते हो इसको भी डाउनलोड कर लेना ठीक है आपके पास हो जाएंगे तीन फाइल जो की कुछ ऐसी है ठीक है यह तीनों फ इसको इसलिए नहीं हो रहा है ठीक है तो आप इसको इसलिए इंस्टॉल कर लेना ठीक है दन उसके बाद आपके पास बचेंगी दो यह वाली फाइस तो इनको आपको क्या करना है आपको simply यहाँ पर खोलना है टी लॉंचर एंटी लॉंचर ओपन फाइल लोकेशन पर जान अधिया पर इसका द्राग औट रॉप कर दो तो फो मैं सको कर देता हूं रिप्लेस भी चीज आ रहा है पर यह नहीं होगा जुआ पर पर कर देते हैं आपका जो मैप है वो भी गेम में लग चुका है अना ज्यादा बड़ा प्रोसेस नहीं था आप चाहे मल्टिप्लेयर खेलो आप चाहे सोलो प्लेयर खेलो इजी आपका पूरा काम हो गया है इस वीडियो कैसे लगी जन्दी से मुझे कमेंट सेक्षिन बता दो एंड वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना मिलते है नेक्स वीडियो में जो तक ले बाई बाई लवियो ल बाई